नमश्कार आप देखे हैं परपल हरेने परदेश की युवाओं को प्राइवेट नोक्रियों में जल्द ही 75 प्तेशत आरक्षन मिलेगा जिस से अकेले राष्टे राजधनी छेतर में 7.5 लाग युवाओं को 30 हजार रुपे प्रती महावेतन वाला रोजगर प्रापत होगा इसके लिए भासपावे जन्नाएक जन्ता पार्टी का कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जल्द ही जन्ता के सामने होगा यह बात जच्पा के युवा परदेश अध्यक्ष रविंदर साग्वान ने विवानी मिपत्रकारों से बाचित करते हुए कही वे यहाँ जच्पा की जिलाई युवा इकाई की बैठक को संबवित करने पहुंचे थी इस मौके पर युवा परदेश अध्यक्ष ने कहा कि भास्पा वे जच्पा के सामूरी गोशना पत्र को लेकर दो बार उच्च सत्रिय मिटिंग भी हो चुकी है जल्द ही परदेश के युवाओं को 75 परदेशत रोजगार प्राइवेट नोक्रियों में दिये जाने के फैसले पर मोहर लग जाएगी उन्होंने बताया किया केले NCR चेतर में 10 से 12 लाग रोजगार प्राइवेट चेतर में है चत्र प्तिशत के शर्ट लागू होने पर 7.5 लग बग परदेश के युवाओं को रोजगार प्राइवेट चेतर में मिल सकेगा इस से युवाओं के लिए रोजगार की समस्या कम हो जाएगी और उनने कहा कि रोजगार के इलावा किसानों के कर्ज माफ मजदूर वे महिलाओं के लिए गूशना पत्र में शामिल की हुई कल्यान कर यूजणाओं को भी कोमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत प्रात्मिक्ता दी जाएगी और इसे के साथ देखते रहे हैं परपल की एक खास कवर परविंदर भाई साथ आपको बात कहना चाहता हूँ कि इतने वी यूवासाती हमारे संगर्स के साथ ही रहे हैं जब भी उन्हें आपके रिकार रहे हैं बिरेश नम्मर नारा आई देखिए सबसे पहले तो अर्याना वासियों को सुब कामनाई देना चाहूंगा अर्याना परदेस में एक सबसे बड़ी छेत्रिये पाल्टी के रूप में जन्नायक जन्ता पाल्टी को चुनाव आयग उने दरजा दिया है उसके लिए जन्ना एक जन्ता पार्टी के सभी वरिष्ट कारिय करताओं का युवा साथियों का महिला सक्ति का और अर्याना बासियों का धन्यवाद भी करना चाहूंगा जो पिछले विदान सबा चुनाओं में पूरे अर्याना ने पार्टी को वोड दे कर एक रजिस्टर क के साथ साथ रिकोगनाइस्ट पार्टी का धरजा में मिला है उसके लिए अर्याना बासियों को सुबकाम नाएं देखिए हम जिलेवाइज हमने संगठन को दुरुस्त करने के लिए इन मिटिंगों का आयोजन शुरू किया है हम आने वाले दिनों में बुथ लेवल पर जा कर संगठन को दुरुस्त करने का काम करेंगे और एक बैतरीन युवा संगठन बनाकर अर्याना परदेश में एक बैतरीन युवा संगठन की मिसाल देकर आप देखना जन्ना एक जनता पार्टी का युवा संगठन अर्याना परदेश में सबसे मजबूत होगा देखिए र प्राइविट नोकरी भी मिलेगी देखे उसके लिए हमने अपने अपने पार्टी के जुपद आधिकारी हुन को न्युक्त किया है वो एक बार मिटिंग में बैठे हैं दूसरी मिटिंग की सायद 15 तारिक तै की गई है और सरकार बने हुए सिर्फ एक महीना हुआ है समा महीना नहीं हुआ है इतनी जल्दी कोई भी सरकार से पेक्षा आप नहीं कर सकते सरकार 104 रूफ से चलाने के लिए कम से कम 6 महीने लगते है चात्र संग का चुनाओ अगले साल होना है इस साल नहीं होना चुनाओ घब बात करेंगे उस पे और करवाने का भी परियास करेंगे आदनीagen वो तो जो मैनिफेस्टो होगए चात्र संग चुनाओ का उसके इसाब से ढरेक्ट होंगे ब्रेंडारिक्स होंगे उसके अभी में उस एक ठाट्र संगतन का मामला है जे-जे-पी पारटे का मामला नी है इन्सों हमारा एक ठाट्र संगतन है उसमें आधण्य दिगविज़ सिंग चोटाला जी आपको सही माईने में सही तरिके से बता पाएंगे लेकिन जल्द ही अर्याना पर्देश में अर्याना के युवाव को उनका अधिकार मिलता हूँ आपको दिखाई देगा अमारे इसाफ से खाली NCR NCR में 10 से 12 लाक युवाव को जो प्राइवेट दोगों में 30 से पलस तनखा लेते हैं जार से पलस ऐसे रोजगार हैं अगर वहाँ पी 70% मिलता है तो साड़े साथ लाक युवाव को रोजगार मिल जाएगा और साड़े साथ लाक का मतलब अब वहाँ सिरफ एक से डेड़ लाक अर्याना के युवाव हैं अर्याना परदेश को आज सबसे जादा किसी चीज की जुरुत है तो युवाव को रोजगार की जुरुत है उस रोजगार को देने के लिए प्राइवेट दोगों में हम इस नित्य को लागू करने का काम करेंगे और देखना जल्द ही समय तो लगेगा लेकिन जल्द ही अ अर्याना के युवाव को उनका अधिकार मिलता हूँ आपको दिखाई देगा तो कितने युवाव को रोजगार मिलता है अमारे इसाफ से खाली NCR NCR में 10 से 12 लाक युवाव को जो प्राइवेट दोगों में 30 से पलस तनखा लेते हैं 30 जार से पलस ऐसे रोजगार है अगर साथ लाक युवाव को रोजगार मिलेगा तो अर्याना पर्देश में बेरोजगारी की समझ्या अपने आप खतम हो जाएगी